दोस्तों, Infinite Design एप्लीकेशन के ज़रिए जो कैलीग्राफी कोचिंग क्लासेस की सीरीज़ हमने बनाई है उसका ये आज का अगला video है, जिसमें हम बाकी के जो टूल्स हैं एप्लीकेशन के उसके बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि कैलीग्राफी से रिलेटेड कोई भी video आएगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आपके मोबाइल पे मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, Infinite Design को ओपन करते हैं, न्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ से क्रिएट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हमने जो ऊपर के टूल्स हैं उनके बारे में ऑलरेडी video बना है। ये ड्रॉ टूल जो है इसके बारे में भी सेपरेट video है और यहाँ पे सिलेक्ट टूल का भी पिछला video सेपरेटली हमने बनाया है। अब यहाँ पे इरेजर टूल है, उसके बाद यहाँ पे साइज़ है, फिर कलर है और यहाँ पे ओपेसिटी के ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। इन ऑप्शंस के बारे में हम डिटेल में आज बात करेंगे। यहाँ पे जो इरेजर का ऑप्शन है आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। इरेजर का आपको सबसे पहले कुछ ड्रॉ करना है यहाँ पे, और यहाँ पे इरेजर के टूल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इरेज करने का ऑप्शन मिल जाता है इस तरीके से। आप चाहे तो इसमें भी ब्रशेस चूज कर सकते हैं। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद जिस भी ब्रश फॉर्मेट में आपको इरेज करना है वो यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं। देखिए ये राउंड में हो गया। उसके बाद आप यहाँ पे स्क्वायर में भी इरेज कर सकते हैं इस तरीके से। तो ये इरेजिंग का ऑप्शन है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बैक करने का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। जो भी इरेज आपने किया है वो आप वापस से ला सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे साइज़ का ऑप्शन है, आप इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो ब्रश की साइज़ है वो यहाँ से चेंज होती है। इवन आपने यहाँ पे इरेजर टूल भी यूज़ किया है उसकी भी साइज़ यही से सेट हो जाती है। ये साइज़ में आप इस तरीके से इरेज कर सकते हैं, चाहे आपका ड्रॉ टूल सिलेक्ट हो या फिर इरेज टूल सिलेक्ट हो, जो भी सिलेक्शन है उसमें ये साइज़ वर्क करती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे कलर का ऑप्शन मिलता है, कलर आप इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे पहला पॉइंट आपको सेट करना है, उसके बाद यहाँ पे बीच में आपको मेन कलर मिल जाता है। आप चाहे तो यहाँ से कलर पिक भी कर सकते हैं, आई ड्रॉपर की मदद से आप यहाँ पे इस तरीके से कलर पिक कर सकते हैं। ब्लैक कलर सिलेक्ट हो गया। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शंस भी आपको मिलते हैं सेटिंग्स कलर के, ठीक है। यहाँ से आरजीबी में आप कलर चेंज कर सकते हैं आपके हिसाब से, जो भी कलर आपको पसंद आए वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पे आपने जो भी कलर सिलेक्ट किया है वो प्लस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको सेव कलर का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आप डिफरेंट कलर सेव कर सकते हैं कलर्स। ये देखिए यहाँ इस तरीके से मैं डिफरेंट टाइप के कलर यहाँ पे सेव कर सकता हूँ ताकि मुझे वापस कलर वही लेने में कोई प्रॉब्लम ना आए। ठीक है, इस तरीके से। और उसके बाद यहाँ पे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, सेव का या फिर ओपन का ऑप्शन मिलता है। आप कोई भी पैलेट को यहाँ से ओपन कर सकते हैं, कलर पैलेट को। ठीक है, उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे ओपेसिटी का ऑप्शन मिलता है, वो ओपेसिटी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसमें भी ड्रॉ टूल सिलेक्ट हो या फिर इरेज टूल सिलेक्ट हो, दोनों में ओपेसिटी वर्क करती है। आप जितनी ओपेसिटी बढ़ाएंगे उतना वो ज़्यादा अच्छा दिखाई देगा। ये देखिए इस तरीके से। और अगर आपने ओपेसिटी कम कर ली इस तरीके से तो ये थोड़ा सा फेंट हुआ दिखाई देगा। तो इस तरीके से ये सारे ऑप्शन जो है वर्क करते हैं। अब इसके बाद हम डायरेक्टली अपनी कैलीग्राफी को स्टार्ट करने वाले हैं। तो बस दोस्तों आज के इस video में इतना ही। इसके बाद हम डायरेक्टली हमारी कैलीग्राफी कैसे बनाते हैं ईजिली वो स्टार्ट करने वाले हैं। कोई लेटर्स चुन के हम अपनी कैलीग्राफी को बनाने की कोशिश करेंगे, जो कि बिगिनर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकती है।